कि यजसा कि मैंने आप लोगों से कहा था कि निभिम साएक गरीघ पर दोगों इंजिर्णिंग लिए बेच उनके लिए भी यूजर पर हो वसकता है बट मेंली ये बेच डिपलो मैं हैश इसमें हम लोग 5000 प्लस पॉइंटर डिसकशन वाला ये बैच है, जिसका एनाउंस्ट मैंने आज के पहले किया था, और इस बैच में ये सैंपल क्लास है, या ये कह सकते हैं ये इस बैच की पहली क्लास है, जिसमें आप लोगों को कुछ पॉइंटर्स में डिसकस करके ये बता हैंगे, इस क्लास में हम लोग क्या क्या स्टडी करेंगे और हमारा स्टडी करने का पैटन क्या होगा, और इस बैच में मैंने आप वदाया था, इस बैच की फीस बहुत ही नॉमिनल लखी गई है, चौबिस सुनिन्यान बे रूपए, और ये बैच बहुत ही हमने कलेट किये हैं, उनमें से कुछ पॉइंटर तो ऐसे होते हैं, जो केवल डेटा बेस हैं, वो आपको डेटा तुरंत याद रहना चाहिए, क्योंकि एक्जाम में अगर आपने डेटा पे अधारित कोशन गलत कर दिया, तो आपका कॉंसेट कितना भी अच्छा हो, आपक तो दोनों प्रकार की चीजे जिसको तयार होती हैं, उसी का ही फाइनली इंजिनिर के एक्जाम में सेलेक्शन हो पाता है, और एक इंजिनियर ऐसे ही परस्नाल्टी है, जिसके पीछे कर जो आपको बताया जाएंगे, तो यहाँ पर एक सेम्पल क्लास के रूप में या पहल क्लास इसको समझ लिए इसके रूप मैं इस क्लास को डिस्ट्रोज कर रहा हूं आप लोग इस वीडियो को देखेंगा यह आयो के सड़ी सर्केल के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं डालूंगा और इसके बाद जितनी भी क्लास होंगी वो क्लास आपकी क्लास प्लाइट अप्लिकेशन पे इस स्टुडेंट्स मेरे पास प्लिकेशन करके और मैं उनका नाम और नंबर पे आड़ कर दूँगा और वो क्लास को लगातार देख सकते हैं जब तक उनके एक्जामनेशन कंप्लीटने हो जाते हैं यह समझ लीजे कि यह बैच इस्पेशली बना है जू पासियती है यह है कि इसमें आपको बहुता भटकना नहीं पड़ेगा हर एक टॉपिक हर एक लाइन के पीछे का रीजन बताते बताते आपके सिल्वस कोई एक ऐसा हिससा बचेगा ही नहीं जो यहां पर हम लोगों ने बताये होगा ओके आईए सबसे पहला जो पॉइंटर है और यह मेरे आई हेन् पॉइंटर सब से मधी बात मेरे हैं घुझ से हाथ से लिख्राफ से कबनाए है 2079 के समय की मनगे हुए है ओ और यह जो पॉइंटर से हैं जो हाथ से स्बसे इसमें एक्ट rec 2087 का मतलब नहीं ंक्युकितनी शाइप reconstruction на क्युकर किताबों में 40% से ज़्यादा गलत दिये हैं सव सवाल के पेपर में यहां तक की 25-25 कोश्चन के एंसर गलत दिये गए और एंसर अगर आप लोगों ने एक बार गलत किताबों का चुनाओं बहुत ही सही तरीके से आप लोगों करना चाहिए और सबसे दुर्भाग की बात यह है कि हिंदी मेडियम के लिए जितनी भी और किताबें आ रहे हैं सब कूड़ा हैं इसको क्या बोलते हैं कूड़ा का मतलब स्क्राइब जो सुबह आप कबार को बेच किताब के आपके अंसर सायो को मतलब नहीं है अगर आप सही चीछ को पढ़ी या आप यहां पॉइंटर जितने बने हैं सब हाइली एकुरेट हैं किसी भी पॉइंटर में किसी प्रकार की कॉंसेप्ट्चोल एंड़ डेटा मिस्टेक नहीं है यह एंड पोइंटर की सबसे कुम्हाइब यह प्रभात है हाथ से लिखकर बनाए इसलिए मैं कहता हूं हाथ से लिखकर बनाए गया यह पॉइंटर है क्योंकि जब मैं इसको हैंडरिटरन कर रहा हूं तो इसके पीछे साड़ी डेटा के वी चेक करना हूं ठीक है यह नहीं पी-एच का हमां होता है उसका मान क्या होता है इसको प्ति के अंदर हाइड्रोजन आयन की संख्या है जिसको उसको यह बड़ावा बोलते हैं माइनस ओॉग यह फॉर्मूला होता है यह हो गया आपका पॉइंटर का अब आते हैं इस प्रकार से इस प्रकार से निकालते हैं अगर कहीं पर साथ से कम है तो मीडियम क्या कहलाता है एस डिक या अमली यह कहलाता है और अगर पीज कमान साथ से अधिक है तो मीडियम क्या कहलाता है चाली यह कहलाता है या बेसिक कहलाता है और अगर पीज कमान साथ के बराबर है तो मीडियम नीट्रल कहलाता है तो स्वायल मिट्टी जो होती है फसल भाने वाली उसकी खास चीज क्या है कि उसका पीएच का मान देखिए साथ से कम छे और साथ से अधे साड़े आठ मतलब अमल और छार का एक मिश्रण होता है पीएच मान और यहां पर एक पॉइंट आपको मैं और बता दू कि अगर पीएच का मान साढ़े दस के ऊपर हो यहां इसके बराबर भी हो जाए तो जो मी क्या कहलाती है लांड को क्या मोलते हैं जाद हो गई गों सप्रकार की जो प्रणि होती है उसे कहा जाता है अगर उसकी पीए स्वान क्या हो जाए साणे दस से अधिक हो जाए तो यहाँ पर आपका पहला फैट खतम होता है सिर्फ यह पॉइंटर एक क्लास एक पॉइंट नहीं था इस पूरे डिस्कुशन में आपने देखा कि आपने कम से कम इसके पीछे के चार फैक्ट और जादे यही पॉइंटर क्लास है तिक है और यही पॉइंटर क्लास की ताकत है जिन बच्चों के पास थोड़ा सा एकनॉमिकली ठोड़ी प्रॉब्लम है वह इस क्लास को जॉइन करें और वह अपनी महिनत को इस टारट रक्ये मैं बता रहा हूँ यह इस क्लास से बहतर कोई और क्लास सावित हो नहीं सकती है आई-आई-आई-बढ़ते ढने सेकेंड पे सोडियम कार्बोनेट सुत्र क्या है वही एने टू सीओ थ्री सोडियम कार्बोनेट को क्या कहते हैं सफेद लवन सफेद लवन या क्या बोलेंगे वाइट सॉल्ट यह फसलों के लिए बहुत ही ज्यादा हनकारक होता है और दिक्तिव में आपसे चीज़ पूछी आती है कि सफेद लवन इसे कहते हैं सफेद लवन आपका होता है सोडियम बाई कार्बोनेट इसको बोलते हैं सफेद लवन और यहां पर इससे रिलेटेड अगर आपसे और डि सोडियम कार्बोनेट के होता है यह असर क्या डालता है मिट्टी पे तो सोडियम कार्बोनेट क्या होता है यह मिट्टी के अंदर जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं मिट्टी के अंदर के जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं या उसको बोले ऑर्गेनिक मैटर ऑर्गेनिक पोजीशन उनका क्या कर देता है और जिसकी वजह से यह काज़नी पदार्फ होते हैं वो मिट्टी के इस्तेमाल के लायद नहीं बचते हैं और इस वजह से हैं तीसरा पॉइंटर वह आपका यहां पर लिखागे में लिखतों में जल भर कर रिसाओ की प्रक्रिया द्वारा जो इसमें रिसाओ की प्रक्रिया दोरा बाहर की तरफ रिसाओ की प्रक्रिया दोरा चारी लवणों को चारी लवण का मतलब कि शारी ल pencil के बेसिक साल्च या जो ज़ो चौन पहस हो गया चारी लोगों को बाहर निकाला कि आ इस को क्या बोलते है लीचिंग में दधर कर आप आप का रही करते कि मालए इससे कि ट्रों अधिस्टे करते क्या है उसके चारों मेड topics चारों मेर उठा दी या जती एक तरफ द्धर contract यह शूंधल बहुआ दिए लिए और इसका चित्त्र लगबग इस और यह जो पाई होते हैं यह च्छिद्रत होते हैं या परफॉरेटेड नहीं और यहाँ पर खेत में पाणी कार दोको क्या निकलनी है ऑब्जेक्टिब का पॉइंट क्या है कि खेतों में जल भर का रिसाओं पर क्रिया दारा चारी लवड़ों को बाहर निकालना क्या कहलाता है लीचिंग में प्रक्रिया कहलती है अब आते हैं इधे कि इसका डायग्राम भी हांपर प्लियर हुआ उसी तरीके से सिचाई जल की गुर्वत्ताव निधारान के लिए हम लोग सिचाई जल की मलत्ताव निधारान के लिए शोडियम आयन अनुपात निकाला जाता है क्या बोलते हैं उसको sodium iron अनुपार या इंगलीश में क्या बोलते है sodium absorption ratio इसको SAR भी बोला जाता है S.A.R full form क्या है sodium absorption मतलब सोफना R मतलब अनुपार sodium absorption ratio या sodium iron अनुपार भी इसे कहते है सिचाई जल की कुडवत्ता सिचाई जल की गुडवत्ता मतलब हो गया quality of irrigation water irrigation water की या सिचाई जल की quality या गुडवत्ता को बताले के लिए SAR का मान निकाला जाता है SAR के मान के अनुसार हमारे पास सिचाई जल के जो गुडवत्ता के मानक बनाए गए है वह इस प्रकार से है इसको एक छोटे से नोट के तहट आप इसको नोट का लिए अगर पानी 0 से 10 वैल्यू का है अगर SAR का मान क्या है 0 से 10 तो इसे बोलते हैं S1 प्रकार का पानी जो noon sodium पानी कहलाता है noon sodium पानी या low sodium water कहलाता है और अगर SAR या sodium absorption ratio या sodium आयम इंपात कमान 10 से 18 के बीच का है तो यह S2 प्रकार का पानी या मध्यम sodium पानी कहलाता है यह सारे point objective में आ चुके हैं इसको बोलेंगे medium sodium water ठीक उसी तरह है तीसरा आता है अगर यह मान 18 से 26 के बीच में यह बहुत ही important मान है इसको आप लोग इसी pointer discussion के दौरण अपनी copy खोलिए और pointer class 1 के में इस पॉइंटर को साथ में इसी के लिखते जाएगे इसी लिए इसको पीडिएफ आपको दूँगा तो बीच भी मैंने space भी छोड़ रखा ताकि आप इन चीजों को वहां पर लिख भी सकें और जो रखा अलग से इसको copy में लिख रहा है अपने उससे बेटर तो कोई कुछ करी नहीं रहा है ठीक है क्योंकि जो आदमी हाथ से लिखके पढ़ता है उसका सब तयार होता है जो इसको हाथ से लिखके पढ़ना नहीं आता वह आदमी समझ लो कि कुछ दिन तक त्यारी करेंगे कुछ दिन बस और एगरी कल्चर में केवल हाई तक ही जाके मामला खतल नहीं होता अगर यह से ज्यादा हो जाए 26 से अधिक हो जाए 26 से अधिक हो जाए तो यह क्या कहलाएगा हाँ वेरी हाई वेरी हाई सोडियम वाटर या अत्यधिक उच अत्यधिक उच सोडियम पानी तो यहाँ पर आपके पास यह पॉइंटर अब जाएक खत्ब हुआ तो एक पॉइंटर से आपने देखा इसके इंदर कितनी इंफॉर्मेशन थी इसमें S1, S2, S3 और S4 प्रकार के पानी के बारे में भी बात करी गई सब के मान बताए गए न्यून्स मध्य उच और बहुत उच ठीक है लो मीडियम हाई एंड वेरी हाई सार का फुल फॉर्म यह सारी चीज़ें बताए गई यह सब आपके में आप उठाया चुका है अब इस से इतने इंफॉर्मेशन है सब एक बार में कवर हो गई अब इस से ज्यादा आपसे पूछने नहीं वाला है ठीक है अगले पॉइंटर पर अगला पॉइंटर है ओवन में सुखाई भी मिट्टी का वायमंडल एक्मोस्फियर ओवन में सुखाई मिट्टी मतलब ओवन ड्राई सॉयल का वायमंडल या येए इत्मोस्फियर से जॉखा हुवे जलों य हाइड्bare कोडिक जला की है हाइड्रोस्पोडिक जल या हइड्रोस्पोडिक वौटर कहलाता है इस जल अन्धियल एक यह वाटर को गुरुन टुए या ग्रैविटी के तौरा बाहर में निकाला सकता या ग्रैविटीक इस पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता है कि आपने है को ओन नाम की एप चीज होती है जिसके अंदर हम किसी वी चीज नमी गायद करते हैं अगर आप 24 गे वाधे मिट्टी के सेंपल को ओवन के अंदर रख देंगे तो उसके अंदर से पूरी नमी हो जयाएकि और जैसे ही उस ओवन के बाहर उस मिट्टी के कटोरे को निकालेंगे तो वायूमंडल में जो जल के कण घूम रहे हैं वो तुरंत इस मिट्टी दौरा सोख लिए जाएंगे और ये जो सोखा हुआ पानी है ये मिट्टी पर गुरूतुबल भी लग रहा होगा और मिट्टी के सोखे होगे पानी पर भी आद्रता ग्राही का मतलब कि जो वाइल मंडल में मौइस्चर है या आद्रता है वहां से वो जल मिट्टी के अंदर आ गया है उसे गुरुत उस पर कोई ब्रभाव गुरुत का नहीं पड़ता है तो यह आपका हो गया अगला पॉइंट आते हैं अगला पॉइंट आपका है स्थाई म्लानांक मतलब पर्मानेट विल्टिंग पॉइंट पॉइंट उस नमी को स्थाई म्लानांक कहते हैं तो देखें कि यह धए फिर मद लालां क्या होता है कि कि पाधों में जो नंगी होती है अगर वो नंगी पाध़ों की बढ़ोतरी के लिए Mौक्णहों को प्राप्ध ना वो तो उस मिल्टिंग पॉइंट कहना है तो इसको कहते है यह के तरो पहुंच में आप यह सकते हैं पर्मनेट मिल्टिंग जन्रली 18 % 18 नमी पर प्राफ्थ होता है जन्रली यह समानेता कई मिट्टियों नमी पर प्राफ्थ होता है मतलब अगर मिट्टी के भार का 18% भार पानी है उसके अंदर तो वो पानी अब पौधोद्वारा खीचा नहीं जा सकता या पौधोद्वारा खीचा नहीं जा सकता आगे अगला पॉइंट है यह बहुत ही इंपॉर्टेट पॉइंट है इस जाए रंध्र को पूरी तरह रंध्र को पूरी तरह जल भरने के लिए अवश्यक्त पानी की मत्रा मिट्टी की संत्रक्त धारिता कहलाती है आपको पता है इस स्वाइल एक थ्री फेज मेडियम होता है थ्री फेज ठीज यह तीन कलाओं का तीन कलाओं काउन कौन को था एर ऑड़ स्थ आंदर क्या क्या चीजिए होती एर होता है खुद मिंठीगे कड़ होते हैं और पान यह तीन चीजिए Cantigale मिट्टी का मेडियम बनता है तो यहां पर जो मिट्टी के बीच में जगा होती उसको क्या बोलते हैं पूर स्पेस में अगर पुरी तरह से जल भर दिया जाए तो मिट्टी और जल अपने अंदर अवसोशित नहीं कर सकती और उस समय पर मिट्टी में जो पानी की मात्रा है य आकक्रिसिटी और स्वायर्या मिट्टी की संत्रत्ध धारता संत्रप्थ का मतलब जैसे आपका मिट्टी की संत्रत्ध़ धरता की देफिनिशन है और यह ऑप्जेक्टिव में डारेक्ट कुछी जाती है अंगला पॉइंट्योंक से एक पुपधिस और यह बहुत ही इंपोर्टेंट कई बात कुछा गया है कभी आपके पेपर में कहीं भी आसकता है मिट्टी के कड़ों में आडविक आकरशण एक्रशण के कारण घृत बल के खिलाब रुका हुआ पानी रुका हुआ पानी होड़ के इसंब श्यीद हैं जब भी आपसे पेपर में पुछा जाएगा उसमें ये शब्द जरूर इस्तमाल करेगा आर्मिक आकाशन या मॉलिकुलर अट्रैक्शन मिट्टी के कड़ों में जब कहीं पर मालेजें यह मिट्टी का मेडियम भरा हुआ है इस जगा पर यहां पर छेद जिससे पानी बह करी है यहां से आप बूल बूल पानी गिराना चालू करिए तो मिट्टी के सारे कड़ों में पानी भरता जाएगा और एक समय ऐसा आएगा कि इस मिट्टी के सारे कड़ों में पानी भरा हुआ है और यहां पर पानी नीचे गिर भी नहीं रहा है और मिट्टी के सारे कड़ जो है उसके सारे कण़ों बीच की जो जगा होती है जो रंद्र होते है वो पानी से भर भी चुके है तो इस इस्थिती में गुरुत अबल तो इस पर काम कर रहा है लेकिन फिर भी गुरुत अबल के कारप्लि ये पानी पीचे की तरफ नहीं ट्रांस्फर हो रहा है उस समय पर जो पानी है वो पीटी की क्या कराती है तो फील्ड कापासिटी का जो जब भी अब्जेक्टिव पूछा गया है तो उसके कीवर्ड या उसके जो मेन शब्द हैं परश्निके वो क्या होते है आडविक पानी मिट्टी में रुपता है और गुरु तुबल भी उसे खीच नहीं पाता है मतलब गुरु तुबल के खिलाफ रुपता है उसे क्या बोलेंगे फिल्ड कैपसिटिग अब आते हैं कि अधिया पॉइंटर पे संत्रित मिर्दा संत्रित मिर्दा पर गुरु तुबल का संत्रित गुरु तुबल का मतलब जिस मिट्टी के अंदर आपने पानी इतना डाल दिया कि इस मिट्टी के अंदर जितने इसके रंद है सब में पानी भर चुगा संत्रित मिर्दा पर गुरु तुबल का मतलब फिल्टी के द्वारा लगाएगे क्रेविटेशनल फोर्स का अगर एक हजार गुना एक हजार गुना बल लगाकर और उसे तीस मिनट तक घुमाया जाए गोल गोल ऐसे मिट्टी के अगर यह कपड़ें भल लिए और एक हजार गुबल लगाई तक घुमाते रहे हैं मिट्टी पर इसके कवागे पानी निकलता जाएगा मिनट तक लगातार घुमा देंगे तब उसके बाद भी मिट्टी के अंदर कुछ नमी बचेगी उस नमी को बोलते हैं तुल्ले नमी या का इक्यूलेंट मॉइस्चर जब भी ऑप्जेक्टिव आया है इक्यूलेंट मॉइस्चर का उसमें यह दोनों चीजे कॉमन रही ठीक है संत्रित मिर्दा को गुरुत बल का एक हजाअ गुणा बल लगा कर तीस मिनट तक घुमाने के बाद जब उसके अंदर से पानी बहार निकल जाएगा तो कौकि आपको पता कोई गिली चीजिंग घुमाएगे तो पानी चाल कर तहार जो तो जितना उपलब्धनमी का वह भाग जो पौध असानी से या इसली टेकन बाई प्लांट्स ले लेते हैं उसे तॉरिक उपलब्धनमी या इडली अवलेबिल मॉइस्टर कहते हैं मतलब कि पाउधों को जो आब पानी देते हैं तो जो पाउधों के लिए अविलेविल मॉइस्टर होता है है उत्सक्राइब का एक हिस्सा होता है तो यह आपका पॉइंट हो गया इस पॉइंट को आप लोग as it is note करी रहिएगा तोकि यहां पर जो दो शब्द हैं क्या है वह भाग जो पौधे आसानी से ले लेते हैं या easily taken by plant इसको क्या कहते हैं तौरिक उपलब्ध नमी या readily available moisture readily का मतलब तुर्ण तयार ठीक है readily available moisture अब आईए इसके बाद जल की वह मात्रा जल की वह मात्रा जो छेत्र धायता फील्ड के पश्रित तक लाने के लिए चाहिए उसे क्या मुलते हैं soil moisture deficiency ये question भी कई बार उचा गया है कि मिट्टी में पानी की कमी होती है और आप जब सिचाई करते हैं मिट्टी की तो आप केवल उतनी सिचाई करते हैं जितने से मिट्टी के अंदर सिचाई की कमी क्या हो जाए या नमी की कमी है वो क्या हो जाए पूरी हो जाए तो जो नमी की कमी होती है उसको क्या बोला जाता है soil moisture deficiency या उसको क्या बोलते हैं मिर्दा जल कमी प्रश्ण आप से क्या आता है कि जल की वह मात्रा जो field capacity तक मिट्टी का नमी पहुचाने के लिए डाली जाती है मिट्टी के अंदर उसको क्या बोलेंगे soil moisture deficiency या मिर्दा जल कमी यह pointer मैंने English में भी कर्वर्ट किया है कि amount of water required to achieve field capacity is called soil moisture deficiency इसको soil moisture deficiency कहते हैं और field capacity तक ही मिट्टी की जल मात्रा को पहुचाने के लिए हम क्या करते हैं से चाहिए करते हैं क्योंकि अगर field capacity के ऊपर आप से चाहिए करेंगे तो वह सारा का सारा जल गुरुत जल में कर्वर्ट हो जाएगा और फिर द्वारा नीचे खीच लिया जाएगा तो बाहार से डाले गए पानी का कोई फाइदा आपको नहीं मिलेगा सिर्फ उतना ही पानी डाली है इतने से खेत जो है अपनी फिल्ड कैपशिटी तक पहुच जाए तो यह आपको पॉइंटर खतम हुआ एक पॉइंटर से रिडिटर तीन चार इंफोर्मेशन और निकल गया है अब आते हैं इस चित्र जो चि इस दायग्राम में हमने यहां पर ऊपर का जो डायग्राम है आपको यहां पर ऐसे ऐसे लागी ओंडिखाही जिए और यहां पर आपकी डॉटर दिखाया गया है तो आप ध्यान दीजिये इतने हिस्छे तक तो यहां पर जितने प्रकार के जल होते हैं विट्टी वासरीगे यहां पर अगर आप जल की बात करें तो सबसे पहले गुरुत तुजल दिखाए गया है या इसको गुरुत तुजल को दूसरें रूप में शूपर फ्लुइस वॉटर या अतरिक्त जल भी कहते हैं तो मिट्टी में जल की वह मात्रा जो फील्ड कैपसिटी के ऊपर है तो जैसे जल की मात्रा बढ़ेगी तो यहां से यहां से यहां से एक लाइन लाए गई है जिसमें ही कुछ हिस्ता क्या एक लिएृöट्ट है और केपलरी वॉर्टर का कुछ हिस्ता क्या दिखाने हैं और कुछ लइबल heh लाइंगे तो आप देख कर अनुबलत sono अगर दिखाने हैं तो इस तरफ दिखान देजे एं तो इसमें दिखा रहा है अत्रिक्त जल के बार उपलव्द जल प्राफ्थ होता है और पौधों पे लिए उपलव्द जल के बार अनउपलव्द जल प्राफ्थ होता है लेकिन अनउपलव्द जल जो होता है वो भी कैपिलरी वाटर के इस वाली लाइन से स्टार्ट हो रहा इसका मतलब यह हुआ जो केशि का जल है या कैपिलरी वॉाटर है जो मिट्टी के रंधों के अंदर भरा हुआ है उसका सारा जल पौधे नहीं खीच पाते उसका जो जल पौधे खीच पाते हैं उसी को एवलेबिल वार्टर कहते हैं इसका मतलब यह हुगा कि एवलेबिल वार्टर जो होता है वह डूसरा रूप है तो एवलेबिल वार्टर जो है एवलेबिल वाटर या उपलब्ध जल, पौधों के लिए जो उपलब्ध जल है या केशी का जल का ही दूसरा रूप है या केशी का जल को ही उपलब्ध जल कहते हैं लेकिन केशी का जल का सारा हिस्सा पौधों के लिए उपलब्ध नहीं है क्योंकि केशी का जल्त की यह लाइन दिखाई गई जन तो यहां से यहां तक मैंने दिखाया लेकिन जो यह लाइन आ रही यह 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 से क्या दिखा रही क्या का जल्ट का फूछ फिस्ता ऐसा है जो पौध लिए उब्लब्द नहीं है क्योंकि unavailable या अनुबलब्द जल कहां से कहां तक है यहां से यहां तक है तो केशी का जल का वह पॉइंट जब आ जाता है जब पॉधों के लिए अनुबलब्द हो जाता है तो उस पॉइंट को क्या कहते हैं बिल्टिंग पॉइंट या मिलानांक बिंदू तो क्या मिलानांक बिंदू पर केशी का जल पॉधों में या मिट्टी में होता है मिलानांक बिंदू के तक पर भी कैपिलरी में या केशिका में मिट्टी के अंदर जो कड़ों के बीद जो केशिका बनी है उसमें पानी होता है लेकिन वो पौधों को मिल नहीं पाता है ठीक है और उसके पास जब कैपलरी वॉटर खतम हो गया मिट्टी के अंदर तो यहां पर दिखाया गया हाइग्रोस्कोपिक वॉटर हाइग्रोस्कोपिक मतलब आद्रता ग्राही जल और आद्रता ग्राही जल पूरी तरह से क्या है हाइग्रोस्कोपिक वॉटर जो मिट्टी उन्वार्मेंट या से अपने फ्रफिक निकाले से उसकते तो गती ही खतम हो गई जब तक मिट्टी को आप ओवन के अंदर गरम नहीं करेंगे तब तक वह बाहर नहीं तो हाइग्रोस्कोपिक पूरी तरीके से कैसा है अनुप लगते हैं तो यह तो डाग्राम है इसका इता रिलेशन बहुत अच्छे से आपको समझना है अब इसको उल्टा भ पानी और डाला गया तो उसकी सारी कैपिलरी भर गई तो जब सारी कैपिलरी भर गई तो फील्टी कापसिटी आ गई और पानी डाला गया तो कैपिलरी भी भर गई लेकिन अब एक्स्ट्रा पानी क्या होगा मिट्टी के से रिस्ता हुआ ग्राउंड में चला जाएगा इस यह वो गया अब आते हैं इस पर अगले पॉयंटर पे यह जो डायग्राम था बहुत ही इंफॉर्मेटिव डायग्राम था इस डायग्राम से आप बहुत सारी चीज़ें इंटरिरेट कर सकते हैं और यह जितना इंटरिलेशन था मैंने इसमें आपको बता गी दिया है कि कि य पानी होता है जब मेटी कं लानां की बिंदू आता है तो क्या केश्ड का जल मुझूद होता है लेकिन उन पौधों को नहीं मिलता है जब केश्ड का जल भी खताब तो चाहिए और अत्वा प्रह जल कैसा है वाज तरह से अनुपलत है अब आते हैं पे कि अध्य को कि यहां पर दिखा है सिचाई की निबल आवशक्ता तो यह पॉइंटर थोड़ाँ से नीचे पड़ रहा है इसमें लिखा हुआ है इसका फर्मूला लिखा है नेट इरिगेशन इक्वार्मेंट का और यहां पर आरी का मतलब होता है प्रभावी वर्षा मतलब इफेक्टिव रेंफॉल इफेक्टिव रेंफॉल और कि आई आर का मतलब होता है उप्भोगी से चाहिए आउशक्ता या कंजम्टिव इरिगेशन इक्वार्मेंट या उप्भोगी से चाहिए आउशक्ता अब इसका मतलब आप समझ देजें कि जो फर्मूला है इससे अप्जेक्टिव कई बार आते हैं तो इंडर का मतलब नेट इंडरिगेशन अप्जिवार्मट मतलब सिध की निबल आउशक्ता मतलब कितनी सिध हय स्थिघ्रू आप करनी है यह आप कैसे कर सकते हैं जब आथ आपको यह पता हो कि पौझों को कितनी उिप्भोगी सिजाई चाहिए मतलड। को कितनी टोटा से चाहिए तो जब आप कितनी तो जो घुझण में पानी दे ते थे हैं तो दो प्रकार से पानी का इस्तिमाल होता है एक होता है evaporation या इसको बोते हैं वाश्पन और एक होता है transpiration transpiration का मतलब कि पौधों की बढ़ोत्री दो प्रकार से जल जो है आपके इस्तमाल होता है सब्सक्राइब वाश्पन में और इस पर उतना ना करना या यहाँ जो पानी आपकी दोनों चीजों में इस्तेमाल हो रहा है वाश्पन या ट्रांस्परेशन या पॉधों की बनुतरी में उसको क्या बोलते हैं भोगी सिचाई आउशकता या कंजम्टिव इरिगेशन रिक्वार्मेंट या सी आई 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 तो जितना पानी पॉधों को चाहिए उसमें से अगर यहां माइनस आरी किया यह मत्लब प्रभावी वर्शा तो जिस समय आपने फशल बोई और काटी तो फसल बोने के पहले आपने एक बास ही चाहिए करी और फसल काटने क तो फसल काल के दौरान जितना पानी आपको प्रभावी वर्शा या वर्शा से प्राफ्थ हो गया तो पाउधों को जितना पानी चाहिए था वर्शा से जो पानी प्राफ्थ हो उसको आप घटा दीजिए प्लस जो पाउधों को जो पानी दिया गया तो खेत से रिस्कर ज चला गया तो रिस्क पानी पर चला गया उसको क्या बोते हैं लीचिंग वाला पानी लीचिंग की वज़या से जो हान ही हो रही है उसको calculate कर लीजिए और उसको लाकर आप यहां पर जोड़ दीजिए तो यह पर हम लोग क्यार कर रहे हैं पौधों की जो कुल पानी के आउशक्ता थी जो वाश्पन और बढ़ोत्री दोनों के लिए चाहिए थी वह आपकी सियायर हो गई उसमें से पाउधों को बोने के दोरान जो हमारा पानी बरसा वह हमने घटा दिया को जब पानी हमको बरसा से प्राफ्ट हो गया वो तो हम पानी हमें खेट को देना है तो सिचाई के आउशक्ता निकालने के लिए यह हमारा एक तरीका होता है यह फॉर्मूला कई बार बेवरोन हुचा गया है और इस फॉर्मूले से रिलेटेट जो भी फैक्स है हम लोगों ने इस क्लास को डिसकस कि तो दिस इस आल अल इबाट यह हमलोग की plouse ठीक है हमके समझ में आ रहा होगा कि कई बुच्चे संखिया में आएंगे जोइन करने के लिए क्लास से ज्यादा Böyle क्लास कोई भी नहीं है ठीक है और इसको आप आईए तुरंत जोइन करिए और तुरंत मेरे पास मैसेज करिए और मैं आपका नाम तुरंत स्टडी सर्किल के आयोग क्लास प्लस लाइट प्लेटफॉर्म पे एड़ करूं और इस क्लास का अनल उठाइए बड़ी से बड़ी सं